हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो आज इस वीडियो में हम आपका जो सब्जेक्ट है geenglish का English language through literature second, इसके बारे में डिस्कशन करेंगे कि कौन-कौन से ऐसे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जिनको अगर आप पढ़कर चले जाएंगे तो आपके exam में अच्छे मार्क्स आ जाएंगे। तो क्योंकि आपको पता है काफ़ी कम टाइम बचा है exam में, एंड ऐसे समय में स्टूडेंट्स जो हैं उनके मन में काफ़ी डाउट है कि किस तरीके के क्वेश्चंस आएंगे, क्वेश्चंस में क्या पूछा जाएगा, तो काफ़ी डाउट है। तो इसीलिए हम यही डिस्कस करेंगे कि कौन-कौन से ऐसे टॉपिक्स हैं सिर्फ उनको पढ़कर आप exam में अच्छे मार्क्स ला सकते हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बट स्टार्ट करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, ताकि हमारी हर वीडियो की अपडेट आपको टाइम से मिलती रहे। साथ ही वीडियो अपने दोस्तों की भी शेयर करिए ताकि उनकी भी हेल्प हो सके। तो चलिए जान लेते हैं। तो देखिए, आपका ये जो सब्जेक्ट है English language through literature, इसका questionpaper तो सेम ही आएगा चाहे बीए के स्टूडेंट्स हो या बीकॉम के। ठीक है, तो हम मेनली इस चीज़ पर फोकस करेंगे कि कौन-कौन से ऐसे टॉपिक्स हैं जिन पर आपको ज़्यादा फोकस करना है, जिन पर आपको ज़्यादा मेहनत करनी है ताकि आपके exam में अच्छे नंबर आए। तो देखिए, सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट चीज़ होती है किसी भी exam के बारे में एस्टिमेट करने की, वो होती है PYQs को देखना। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का एनालिसिस करके ही हमने ये टॉपिक प्रिपेयर किए हैं जो कि exam में आपसे पूछे जा सकते हैं। एंड अगर आप ये टॉपिक कर लेंगे तो आपको कुछ और टॉपिक करने की ज़रूरत नहीं है। तो देखिए, पिछली वीडियो में भी हमने डिस्कस किया था कि ये जो सब्जेक्ट है इसके exam में आपको तीन पैसेज देखने को मिलेंगे जो कि अनसीन पैसेज होंगे, आपने कभी नहीं देखे होंगे। ठीक है, एंड उन तीन अनसीन पैसेजेस को पढ़कर ही आपको क्वेश्चंस के आंसर देने होंगे। ठीक है, अब क्वेश्चंस जो है वो दो पार्ट में होंगे, part A and part B. ठीक है, पार्ट ए में से आपको तीन क्वेश्चंस करने होंगे एंड पार्ट बी में से भी आपको तीन क्वेश्चंस करने होंगे। ये भी हो सकता है कि कुछ ज़्यादा या कुछ कम क्वेश्चंस करने के लिए कहा जाए, तो ये जब आपको questionpaper मिलेगा उसमें से आपको इंस्ट्रक्शंस पढ़ लेने हैं। ठीक है, ये एस्टिमेशन लगाया जा रहा है प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को देखकर कि हाँ ऐसा हो सकता है कि आपको तीन क्वेश्चन, जनरली तीन क्वेश्चन करने के लिए कहा जाता है part A and part B में से। ठीक है, अब देखिए पार्ट ए जो है वो कंपैरेटिवली इजी होगा, क्योंकि पार्ट ए में क्या है, आपको जो पैसेज दिए होंगे उन्हीं को पढ़कर पार्ट ए में जो क्वेश्चंस होंगे उनके आपको आंसर देने हैं। मतलब कि पार्ट ए में आपको खुद के माइंड की क्रिएटिविटी का इतना यूज़ नहीं करना, जो आपको पैसेज में देखने को मिलेगा उसी का आपको आंसर लिख देना है, समराइज कर देना है। ठीक है, तो पार्ट ए कंपैरेटिवली ईजी होगा। पार्ट बी जो है इसमें आपको कुछ खुद से करने के लिए कहा जाएगा, जैसे फॉर्मल लेटर लिखने के लिए, डायलॉग राइटिंग करने के लिए। तो पार्ट बी के जो क्वेश्चंस होंगे इसमें आपको अपने माइंड का थोड़ा ज़्यादा यूज़ करना होगा। ठीक है, तो चलिए देख लेते हैं पार्ट बी में जो क्वेश्चंस है वो किस तरीके के होंगे।
देखिए पार्ट बी जो है इसमें तीन क्वेश्चंस आपको करने होंगे, जैसे कि मैंने आपको बताया प्रीवियस ईयर questionpaper के अकॉर्डिंग तो यही है फ़िलहाल, बट बाकी आपको तब पता चलेगा जब आपको questionpaper दिया जाएगा, तो उसमें आपको इंस्ट्रक्शन ज़रूर देख लेनी है, ठीक है। पार्ट बी में आपको यहाँ पर देख सकते हैं आप कन्वर्जेशन राइटिंग करने के लिए कहा गया है पैसेज वन को पढ़कर, ठीक है। आपको पहले पैसेज वन को पढ़ना होगा, देन आपको कन्वर्जेशन राइटिंग लिखनी है। कन्वर्जेशन राइटिंग को आप डायलॉग राइटिंग भी बोल सकते हैं, तो डायलॉग राइटिंग यानी कि कन्वर्जेशन राइटिंग आप अच्छे से करके जाइएगा, क्योंकि ये क्वेश्चन पूछे जाने की काफ़ी ज़्यादा चांसेस है, ठीक है। इसके अलावा सेकंड जो मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है जो कि पूछा जाएगा वो है डायरी एंट्री। डायरी एंट्री का एक क्वेश्चन ज़रूर आता है, तो आप डायरी एंट्री भी मेक श्योर कीजिएगा कि आप करके जाएँ, ठीक है, पढ़ के जाए कि डायरी एंट्री कैसे की जाती है। तो ये दो तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है, diary entry and conversation writing. Third जो पूछा जाता है वो है रिसर्च जर्नल प्रिपेयर करना। इसमें आपको क्या करना होता है, रिसर्च जर्नल बनाना होता है। देखिए यहाँ पर वर्ड लिमिट भी दी हुई है। एक और चीज़ आपको ध्यान में रखनी है, जो वर्ड लिमिट है उससे ज़्यादा वर्ड्स को आपको नहीं लिखना है, क्योंकि आपको पता है geenglish या हिंदी का जो exam होता है वो लेंथी हो जाता है, तो इसलिए आपको एक ही क्वेश्चन में ज़्यादा टाइम नहीं लगाना है, ठीक है। आपको जो वर्ड लिमिट है उसी के अकॉर्डिंग अपना आंसर लिखना होगा। अब रिसर्च जर्नल जो है ये भी आप ज़रूर करके जाइएगा, ये भी इम्पोर्टेंट है, बट इसके चांसेस कम है। जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट टॉपिक है वो है conversation writing and diary entry, ठीक है। इसके अलावा लेटर राइटिंग भी आपको कहा जा सकता है कि आपको लेटर टू फ्रेंड लिखना है या फॉर्मल लेटर लिखना है प्रिंसिपल को या किसी को भी, तो लेटर भी आप करके जाइएगा। लेटर फॉर्मल या इनफॉर्मल कोई सा भी आ सकता है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर देखिए फिर से क्वेश्चन आ गया कन्वर्जेशन यानी कि डायलॉग राइटिंग का, ठीक है। तो इसीलिए आपको डायलॉग राइटिंग पर पूरा फोकस करना होगा, ठीक है। नरेटिव राइटिंग भी कहा जा सकता है लिखने के लिए। नरेटिव राइटिंग में कुछ नहीं करना आपको, जो पैसेज में दिया हुआ है उसी को सेम अपने शब्दों में लिख देना है स्टोरी की तरह, ठीक है। बट आपको जो पैसेज में लिखा हुआ है उससे अलग शब्दों का यूज़ करना है, उससे अलग वर्ड्स का यूज़ करना है, ताकि जो एग्जामिनर है उसको ये ना लगे कि आपने बिल्कुल हूबहू कॉपी कर दिया है, ठीक है। तो नरेटिव स्टोरी में जो पैसेज में लिखा होगा उसकी कहानी को आपको पहले खुद पढ़ना है, देन अपने मन से कहानी बनाकर लिख देना है, ठीक है। ये देखिए दोबारा एक डायरी एंट्री का क्वेश्चन है, ठीक है। तो डायरी एंट्री पर आपको ज़्यादा फोकस करना होगा। डायरी एंट्री का एक क्वेश्चन ज़रूर आता है, तो अगर आप डायरी एंट्री करके चले जाएंगे तो आपके पंद्रह नंबर तो फिक्स हो जाएंगे एक क्वेश्चन के, ठीक है।
सो इसीलिए आपको डायरी एंट्री ज़रूर करनी है। इसके अलावा ऐसे राइटिंग भी दी जा सकती है, मतलब कि आपको कहा जाएगा कि पैसेज पढ़ना है, पैसेज में जो मेन टॉपिक है उस पर आपको ऐसे लिखने के लिए कहा जा सकता है, तो आप ऐसे राइटिंग भी करके जाइएगा, ठीक है, कि कैसे ऐसे राइटिंग की जाती है। इसके अलावा यहाँ पर देखिए इंटरव्यू राइटिंग भी आपको दिया जा सकता है, मतलब कि आपको पैसेज दिया जाएगा जिसमें दो लोगों के बीच में बातचीत होगी होगी, तो आपको ये कह दिया जाएगा कि इंटरव्यू राइटिंग कीजिए उसके अकॉर्डिंग, ठीक है। तो इंटरव्यू राइटिंग भी आपको करके जानी है, इंटरव्यू राइटिंग भी आपको आनी चाहिए, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर देखिए फॉर्मल लेटर दे दिया गया है जो कि प्रिंसिपल को लिखना है, तो फॉर्मल एंड इनफॉर्मल लेटर दोनों आपको प्रैक्टिस करके जाने हैं। इसके अलावा नोट राइटिंग भी आपको दिया जा सकता है। नोट राइटिंग आपने क्लास इलेवन ट्वेल्थ में ही पढ़ा होगा, जिसमें क्या किया जाता है, टाइटल लिखा जाता है, फिर सब हेडिंग लिखी जाती है, मेन हेडिंग लिखी जाती है, ये सब, ठीक है। तो नोट हेडिंग भी आपको प्रिपेयर कर लेना है, क्योंकि नोट हेडिंग का भी एक क्वेश्चन ज़रूर पूछा जाता है, ठीक है। तो इस हिसाब से जो कुछ इम्पोर्टेंट टॉपिक्स है वो हो गए diary entry, dialogue writing, note making and letter, ठीक है। ये कुछ इम्पोर्टेंट टॉपिक्स है जो आपको ज़रूर करके जाने हैं। इसके अलावा यहाँ पे एक और क्वेश्चन देखने को मिलता है, देखिए rewrite the following according to the correct M L A citation style. तो इसमें आपको क्या करना है, कुछ चीज़ें लिखी हुई दी गई हैं, इनको आपको करेक्ट करके लिखना है M L A citation style में। तो ये M L A citation style के अकॉर्डिंग कैसे लिखा जाता है ये भी आप कर सकते हैं, ये टॉपिक भी पूछा जा सकता है exam में, इसके ऊपर भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो आप ये भी करके जाएंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें। ये कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स थे, अगर आप इन टॉपिक्स को कर लेते हैं तो exam आपका अच्छा हो जाएगा, अच्छे मार्क्स आपको मिल जाएंगे exam में, ठीक है। आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you.